हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों, एक बहुत बड़ी अपडेट आई है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। Ex commissioner of police Parambir Singh, deputy commissioner of police mister Parag Manere और 26 पुलिसमैन के खिलाफ एफआईआर फाइल की गई है। जी हाँ दोस्तों, और ये एफआईआर फाइल किया है इंस्पेक्टर भीमराव घाटगे ने और करप्शन के सीरियस चार्जेस इन्होंने लगाए हैं इस एफआईआर में। तो इंस्पेक्टर भीमराव घाटगे का कहना है कि जब वो केडीएमसी चीटिंग केस इन्वेस्टिगेट कर रहे थे तो उस समय उन्होंने कुछ हाई प्रोफाइल लोगों को अरेस्ट किया था। तो parambir singh ने इंस्पेक्टर भीमराव घाटगे को बुला के कहा था कि कुछ हाई प्रोफाइल लोगों के नाम ड्रॉप कर दिए जाएं, हटा दिए जाएं और उनके खिलाफ जो करप्शन चार्जेस हैं उसको हटा दिया जाए। ये parambir singh ने इंस्पेक्टर भीमराव घाटगे को बुला के कहा था। तो दोस्तों, जो चार्जेस लगाए गए हैं वो हैं सेक्शन 110, 109 आईपीसी और schedule caste and schedule tribe prevention of atrocities act 1989 के भी कुछ सीरियस धाराएं लगाई गई हैं। इनमें क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी शामिल है, डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस की चार्जेस भी शामिल है। तो दोस्तों, इंस्पेक्टर भीमराव घाटगे ने ये एफआईआर फाइल करने के पहले एक कंप्लेंट भी रजिस्टर किया था एंटी करप्शन ब्यूरो महाराष्ट्र के, के उनके ऑफिस में। तो वहाँ पे उन्होंने एक लिस्ट भी दिया था। उस लिस्ट में उन्होंने वो सब प्रॉपर्टीज़ का भी उल्लेख किया था, उस प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताए थे जो कि parambir singh ने करप्शन के जो पैसे हैं उससे उन्होंने कमाए थे और ख़रीदे थे। तो ये उन्होंने एक लिस्ट भी उस समय दिया था एंटी करप्शन ब्यूरो महाराष्ट्र को। तो दोस्तों, parambir singh के आप जो मुश्किलें हैं बहुत ही बढ़ती नज़र आ रही है, क्योंकि एक सीरियस चार्जेस उनके खिलाफ लगे हैं और इसकी अब इन्वेस्टिगेशन शुरू होगी और अगर इसमें कुछ रीजनेबल कुछ मिला पुलिस को तो parambir singh अरेस्ट भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक की ये अपडेट थी। जैसे जैसे और खबर आएगी मैं आपको देता रहूँगा। तो बने रहेगा मेरे चैनल से। मिलता हूँ अगले वीडियो में। Bye bye.